हेलो स्टूडेंट्स, क्लास 10 के लिए आज मैं कंपेयर करूंगा arihant publication की all in one science को s chand publication की लखमीर सिंह एंड मंजीत कौर के साथ। इस कंपैरिजन के लिए बहुत से कमेंट्स आ रहे थे और लगभग एक साल से कमेंट्स आ रहे थे, लेकिन मैंने इस टॉपिक पर वीडियो नहीं बनाई क्योंकि arihant publication की all in one science और s chand publication की लखमीर सिंह एंड मंजीत कौर साइंस दोनों अलग-अलग कैटेगरी की बुक्स हैं। दोनों बुक्स अलग-अलग नीड्स को फुलफिल करती हैं और दोनों बुक्स का पर्पस अलग है। दोनों बुक्स का राइटिंग स्टाइल भी डिफरेंट है और दोनों बुक्स अलग प्राइस कैटेगरी की हैं। ऑल इन वन बुक आपको 400 की प्राइस रेंज में मिल जाएगी, जबकि s chand book आपको 1200 की प्राइस रेंज में मिलेगी। ऑल इन वन बुक में physics, chemistry और biology एक ही बुक के बीच में मिल जाएंगी, जबकि s chand book में आपको physics, chemistry और biology की सेपरेट बुक परचेज करनी पड़ेगी। तो आपने देखा इन दोनों बुक्स के बीच में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। लेकिन आप सभी स्टूडेंट्स के कमेंट्स रीड करके मुझे लगा कि बहुत से स्टूडेंट्स कंफ्यूजन में हैं कि कौन सी बुक उनके लिए ज़्यादा अच्छी है और उन्हें कौन सी बुक रीड करनी चाहिए। और ये कंफ्यूजन जस्टिफाइड भी है क्योंकि कुछ teachers all in one book को रिकमेंड करते हैं तो कुछ दूसरे टीचर s chand book को रिकमेंड करते हैं। अगर आप अपने सीनियर से बात करेंगे तो आपके कुछ सीनियर आपसे कहेंगे कि हमने सिर्फ ऑल इन वन बुक को रीड किया था और हमने 98% तक मार्क्स स्कोर कर लिए। वहीं दूसरी तरफ कुछ सीनियर आपसे कहेंगे कि s chand book बहुत अच्छी है, आप s chand ले लीजिए। ऐसे में आप कंफ्यूज हो जाते हो कि कौन सी बुक आपको रीड करनी चाहिए। आज की वीडियो में मैं इन दोनों बुक्स के हर एक एस्पेक्ट को कंपेयर करने की कोशिश करूंगा। मैं कोशिश करूंगा कि मेरे से कोई भी एस्पेक्ट ना छूटे ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। अगर फिर भी मैं किसी एस्पेक्ट को मिस करता हूं तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपकी कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करूंगा। इस कंपैरिजन वीडियो में जो मैं आपको बताऊंगा वो मेरा पर्सनल ओपिनियन और एक्सपीरियंस है। इस वीडियो का पर्पस किसी पब्लिकेशन को इंफीरियर या किसी पब्लिकेशन को सुपीरियर शो करना नहीं है। arihant publication की all in one science में हर एक चैप्टर में सबसे पहले हमें थ्योरी दी गई है। s chand book में भी सबसे पहले हमें थ्योरी दी गई है। s chand book में जो थ्योरी दी गई है वो ऑल इन वन के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है। ऑल इन वन बुक में लगभग उतनी ही थ्योरी दी गई है जितनी NCERT text book में दी गई है, लेकिन जो theory all in one book में दी गई है वो नोट्स की फॉर्म में है, इसलिए वो बहुत ज़्यादा सिस्टमेटिक है। ऑल इन वन साइंस और s chand science में जो थ्योरी का डिफरेंस है मैं उसे एक एग्जांपल से एक्सप्लेन करता हूँ। एक टॉपिक है displacement reaction. All in one book में सबसे पहले हमें डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की डेफिनेशन दी गई है।
डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दो तरह की होती है, सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन और double displacement reaction. All in one book में सिंगल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की डेफिनेशन दी गई है और इसके बाद इसकी तीन एग्जाम्पल्स दी गई है। इन एग्जाम्पल्स में तीन रिएक्शंस दी गई हैं और इन तीनों रिएक्शंस को इंग्लिश में लिखा गया है, बताया गया है कि इन रिएक्शंस में क्या हुआ। इसके बाद डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन दी गई है, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की डेफिनेशन दी गई है और इसके बाद इसकी भी दो एग्जाम्पल्स दी गई हैं। अब हम इसी टॉपिक को s chand book में देखते हैं। s chand book में डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की डेफिनेशन दी गई है और इसके बाद हमें एग्जाम्पल में 11 रिएक्शंस दी गई हैं। तो आप डिफरेंस देख सकते हैं, ऑल इन वन में तीन रिएक्शंस दी गई थी जबकि s chand में 11 रिएक्शंस दी गई हैं। डिफरेंस सिर्फ नंबर का नहीं है। जो रिएक्शन ऑल इन वन में दी गई है उन रिएक्शंस की डायग्राम भी दी गई है। जैसे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन की एक एग्जांपल है, zinc reacts with copper sulphate solution to give zinc sulphate plus copper. S Chand book में डायग्राम दी गई है कि किस तरह से हम जिंक को कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन के साथ रिएक्ट करते हैं और जो प्रोडक्ट बनता है वो किस तरह का बनता है उसकी भी डायग्राम दी गई है। इसी तरह से जब दूसरी रिएक्शन दी गई है, when iron reacts with copper sulphate solution it gives iron sulphate plus copper. तो यहाँ पर भी एक टेस्ट ट्यूब के बीच में कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन दिखाई गई है। Copper sulphate solution blue colour की है तो टेस्ट ट्यूब में आप ब्लू कलर का कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन देखेंगे। उसके बीच में जब आयरन नेल डाला गया तो वो भी आपको डायग्राम में दिखाई देगा। और जब रिएक्शन होगी और प्रोडक्ट बनेगा, आयरन सल्फेट बनेगा, तो दूसरी टेस्ट ट्यूब में आपको आयरन सल्फेट दिखाया गया होगा और जो कॉपर इस रिएक्शन से बाहर निकला वो कॉपर आयरन के ऊपर डिपॉजिट हो जाएगा। तो आप डायग्राम में देख पाओगे कि वो कॉपर आयरन नेल के ऊपर डिपॉजिट हो गया है। यानी कि ऑल इन वन बुक में आप रिएक्शन पढ़ोगे और रिएक्शन को समझोगे, लेकिन s chand book में जब आप रिएक्शन पढ़ोगे तो आप रिएक्शन को समझोगे भी और रिएक्शन को देखोगे भी, क्योंकि जो डायग्राम्स दी गई हैं वो ऐसा महसूस करवाती हैं जैसे आप रिएक्शन परफॉर्म कर रहे थे। इसके आपको दो एडवांटेज होंगे। नंबर वन, अगर आपने यही एक्टिविटीज़ अपने क्लास में परफॉर्म करनी होंगी या स्कूल लेबोरेटरी में परफॉर्म करनी होंगी, तो अगर आपने ऑल इन वन बुक से रीड किया होगा तो आप उस एक्टिविटी को परफॉर्म नहीं कर पाओगे, क्योंकि उसमें आपको ये नहीं दिखाया गया होगा कि ये एक्चुअली में परफॉर्म कैसे करनी है। आपको सिर्फ रिएक्शन पता होगी कि ये वाली रिएक्शन होती है, इस रिएक्शन को प्रैक्टिकली करना कैसे है। अगर आपने s chand book पढ़ी होगी तो आपको पता चलेगा कि ये रिएक्शन परफॉर्म कैसे करनी है और जो प्रोडक्ट आएगा वो कैसा दिखेगा। दूसरा एडवांटेज ये है कि जब आप s chand book में डायग्राम्स देखोगे तो आपकी विजुअलाइजेशन हो जाएगी, आपके माइंड में एक इमेज बनेगी।
और इमेज को ज़्यादा दिनों तक याद रखना पॉसिबल है एज कंपेयर टू अगर हम सिर्फ थ्योरी रीड करते हैं तो। इसी तरह से डबल डिस्प्लेसमेंट में s chand में पहले डेफिनेशन दी गई है और उसके बाद लगभग सेवन रिएक्शंस दी गई हैं। ऑल इन वन में दो रिएक्शंस दी गई थी, s chand में सात रिएक्शंस दी गई हैं और इन रिएक्शंस की प्रॉपर डायग्राम दी गई है। जब s chand में बताया गया कि हम इन दो लिक्विड्स को मिक्स करेंगे तो s chand में उन दोनों लिक्विड्स को दिखाया गया। उन दोनों लिक्विड्स के आपने कलर भी देखे। जब उन दोनों को मिक्स किया, जो प्रोडक्ट बना उसकी डायग्राम भी आपको दी गई है। आपने उस प्रोडक्ट को भी देखा कि वो प्रोडक्ट किस कलर का है और कैसा दिखेगा। इस तरह की पिक्चर्स ऑल इन वन में नहीं दी गई। ऑल इन वन में सिर्फ रिएक्शंस दी गई है और रिएक्शन को समझाया गया है, जिसे पढ़कर आपको समझ आएगा। लेकिन s chand में आप विजुअलाइज कर पाएंगे और अगर आपको कभी वो परफॉर्म करनी होगी तो आप उसे लेबोरेटरी में या क्लासरूम में परफॉर्म कर पाएंगे। ऑल इन वन बुक में थ्योरी के बाद हमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस दिए गए हैं। जब आप इन प्रैक्टिस क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे तो आप चेक कर पाओगे कि आपने जो पढ़ा आपको कितना याद रहा और कितना अंडरस्टैंड हुआ। इसी तरह के practice question s chand book में भी दिए गए हैं, लेकिन ये क्वेश्चन एक दो टॉपिक के बाद दिए गए हैं। हर एक चैप्टर के एंड में ऑल इन वन बुक में एनसीईआरटी फोल्डर दिया गया है। इस एनसीईआरटी फोल्डर में एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। इस एनसीईआरटी फोल्डर के बाद हमें प्रैक्टिस एक्सरसाइज दी गई है। इस प्रैक्टिस एक्सरसाइज में हमें objective type question, very short answer type questions, short answer type questions, long answer type questions और चैलेंजर क्वेश्चंस दिए गए हैं। जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दिए गए हैं उसमें multiple choice question, true false question, assertion reason based questions और पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस भी दिए गए हैं। अगर हम s chand book की प्रैक्टिस एक्सरसाइज की बात करें तो इसमें हमें short answer type questions, long answer type questions, multiple choice questions और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस दिए गए हैं। s chand book में एसर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चंस और पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस नहीं दिए गए। s chand book में भी बुक के एंड में हमें एनसीईआरटी फोल्डर दिया गया है, जिसमें एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक के हर एक क्वेश्चन का आंसर दिया गया है। अब कुछ उन टॉपिक की बात करते हैं जो ऑल इन वन बुक में दी गई हैं लेकिन s chand में नहीं है। ऑल इन वन बुक में आपको फाइव सैंपल पेपर दिए गए हैं, जबकि s chand book में आपको कोई भी सैंपल पेपर नहीं दिया गया। ऑल इन वन बुक में आपको लास्ट ईयर सॉल्व्ड पेपर दिया रहता है, जबकि s chand book में सॉल्व्ड पेपर नहीं दिया रहता। ऑल इन वन बुक में एनटीएसई के क्वेश्चंस और जूनियर साइंस ओलंपियाड के चैप्टर वाइज कुछ क्वेश्चंस दिए रहते हैं, जबकि s chand book में ऐसे क्वेश्चंस नहीं दिए रहते।
ऑल इन वन बुक में टेंथ क्लास में जो प्रैक्टिकल्स हैं उनका एक सेपरेट फोल्डर दिया गया है, जबकि s chand बुक में जो प्रैक्टिकल जिस चैप्टर के हैं वो उसी चैप्टर के बीच में दिए गए हैं। अगर मैं सम अप करूं तो ऑल इन वन बुक ऐसी है जिसमें आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हर एक चीज़ मिलेगी। आपको अच्छे नोट्स मिलेंगे, नोट्स के बाद प्रैक्टिस के लिए भी एनफ मटेरियल मिल जाएगा और ये सब कुछ आपको बजट में मिलेगा। अगर मैं s chand की बात करूं तो s chand बुक्स थोड़ी कॉस्टली हैं, लेकिन इनकी कॉस्ट जस्टिफाइड है क्योंकि जो प्रिंटिंग आपको s chand बुक में मिलेंगी वो कलर प्रिंटिंग है। इसमें डायग्राम्स बहुत ज़्यादा हैं और पेपर क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और अगर मैं नंबर ऑफ पेजेस की बात करूं तो s chand में जो नंबर ऑफ पेजेस हैं वो ऑल इन वन के अप्रॉक्सीमेटली ट्रिपल टाइम्स हैं। All in one book read करके आपको सब समझ आएगा, लेकिन अगर आप s chand बुक पढ़ते हो तो आपको मज़ा आएगा। ओवरऑल दोनों बुक्स बहुत अच्छी हैं। जो स्टूडेंट्स थ्योरी में ज़्यादा डीप में समझना चाहते हैं वो s chand के लिए जा सकते हैं, और जो स्टूडेंट्स सिर्फ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ही स्टडी करना चाहते हैं वो ऑल इन वन के लिए जा सकते हैं। मुझे लगता है मैंने डिटेल में आपको दोनों बुक्स के डिफरेंस बता दिए। अगर अभी भी आपके माइंड में कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। मैं इन दोनों बुक्स के बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको जो अच्छी लगी आप वो परचेज कर लीजिए। Thank you.